Welcome to Shreejifood. आज हम बनाएंगे ग्रेवी वाले मूंग, जिसमें मैंने टमाटर का यूज़ किया है और मूंग टमाटर की सब्जी टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए इसे किस तरह से बनाना है वो देख लेते हैं।
हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
इसके लिए मैंने एक बाउल मूंग को चार पाँच घंटा पहले नॉर्मल पानी में भिगो के रखा है। तो ये अच्छी तरह से भीग कर रेडी हो चुका है। ये 200 ग्राम मूंग है। अब ये पानी निकाल देंगे और इसे कुकर में ऐड कर देंगे। मैंने तीन लीटर का कुकर लिया है। इसमें पानी ऐड करें, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, एक बार मिक्स कर ले और मीडियम गैस पे इसकी चार विसल कर ले। चार विसल के बाद मूंग अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल गरम करने के लिए रख दे। उसमें थोड़ी सी राई ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून जितनी। थोड़ा सा जीरा ऐड करें। इंग्रेडिएंट्स की पूरी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। आप लहसुन ऐड करना चाहे तो उसके साथ ऐड कर दे। हींग ऐड करें, करी पत्ता, इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। हल्दी ऐड करेंगे। दो छोटे टमाटर को मैंने बीज निकाल के कट कर लिया है। इसे एक से दो मिनट तक हम थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। अब बॉईल किए हुए मूंग इसमें ऐड कर देंगे। मूंग में थोड़ा पानी था इसलिए पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर ऐड करें, dhaniya jeera powder, नमक ऐड करेंगे। मूंग बॉईल करते वक्त भी ऐड किया था तो उस हिसाब से बाकी का ऐड करें। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर ले और गैस की फ्लेम मीडियम रखें। तीन से चार मिनट इसे पकने देंगे। धीरे धीरे ये ठीक होने लगा है। इस टाइम पे थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। कटा हुआ हरा धनिया ऐड करें और इसे मिक्स करके हम गैस बंद कर देंगे, क्योंकि ये ठंडा होने पर और थोड़ा ठीक होगा। अब इसे सर्विंग बाउल में ले लेंगे। अब हमारी ग्रेवी वाली मूंग टमाटर की सब्जी सर्विंग के लिए रेडी है। आप इसे रोटी, पराठा, पूरी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो और ये प्लेन राइस के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो आप भी गर्मियों के दिनों में इस तरह से मूंग बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।